चलिए, ये आपका जो टाइप है वो INCOME EXPENDITURE और SAVING का टाइप है। इतना डिटेल में एक्सप्लेन किए थे, INCOME EXPENDITURE and SAVING। कुछ ना कुछ कमाइएगा तो कुछ ना कुछ क्या कीजिएगा, खर्च कीजिएगा। खर्च करने के बाद कुछ ना कुछ आप लोग क्या कीजिएगा, बचाइएगा। आपका इनकम होगा तो इनकम के बाद क्या कीजिएगा, कुछ ना कुछ खर्च कीजिएगा, खर्चे के बाद कुछ ना कुछ आप लोग बचाइएगा। क्लियर है? ये आपका टाइप है। इस टाइप को हम लोग तीन तरीके से देखेंगे, PERCENTAGE का भी सॉल्यूशन देखेंगे, रेशियो का भी देखेंगे सॉल्यूशन हम लोग, उसके बाद हम लोग एलिगेशन भी लगाएंगे। तो सबसे पहले 80% अपने इनकम का खर्च करता है तो उसका इनकम हम लोग ले लेते हैं 100, तो खर्च कितना करेगा 80। 80 खर्च करने के बाद बचाएगा कितना 20। 80 खर्च करेगा और 80 खर्च करने के बाद बचाएगा कितना 20। क्लियर है? कह रहा है income is increase by 12%, income जो है वो 12% से बढ़ गया, तो 100 था वो 12% से बढ़ गया तो कितना हो गया 112 हो गया। 100 था 12% से बढ़ने के बाद कितना हो गया 112। और SAVING is decrease by 10%, SAVING 10% से घट गया तो 10% से घटेगा मतलब 2 रुपया घट जाएगा, 20 में 2 तो कितना हो जाएगा 18। तो यहाँ पे देखिए 112 रुपया कमा रहा है, 18 रुपया बचा रहा है, तो SAVING EXPENDITURE कितना होगा, खर्च 94। तो कितना 80 पहले EXPENDITURE करता था, अब कितना 94, कितना ज़्यादा तो 14 ज़्यादा, कितने पर 80 पर, और PERCENTAGE के लिए इंटू कितना 100%। क्लियर है? तो ये जीरो से ये जीरो कैंसिल, एक सौ चालीस बटा आठ, एक सौ चालीस बटा आठ कितना होगा 17.5%। तो EXPENDITURE उसका ज़्यादा कितना हुआ 17.5%। उम्मीद करते हैं ये क्वेश्चन आपको समझ आ रहा होगा। देखिए ऐसा हम लोग यहाँ पे ना ये चीज़ भी कर सकते थे PERCENTAGE सॉल्यूशन में, थोड़ा सा अगर हम लोग स्मार्टली वर्क करते तो यहाँ से हम लोग ना जो वैल्यू हो रही है वो नहीं, वो नहीं निकाल के हम लोग देखते चेंज कितना हो रहा है यहाँ पे, तुमको क्लियरली पता चलता है यहाँ जो इनकम है वो 12 रुपया बढ़ा है, इनकम कितना रुपया बढ़ा है 12 रुपया बढ़ा है, और ये 2 रुपया डिक्रीज हो गया, कितना डिक्रीज हुआ 2, तो ये जो EXPENDITURE बढ़ेगा 14, 2 रुपये और कम कमा रहे हैं तो 2 रुपया ज़्यादा खर्च करेंगे, 2 रुपये और कम बचा रहे हैं, सॉरी 2 रुपये और कम बचा रहे हैं, पहले जितना बचा रहे उससे 2 कम बचा रहे हैं, तो खर्च कितना ज़्यादा करेंगे 2 ज़्यादा बढ़ा, तो कितना 14 रुपया खर्च किया हमने, कितने पर 80 पे ज़्यादा खर्च किया 14 हमने 80 पे, PERCENTAGE के लिए इंटू 100%, तो ये ऑप्शन नंबर ए 17.5% हो गया। क्लियर है? यही आपका PERCENTAGE सॉल्यूशन था। अब हम लोग इस क्वेश्चन के क्वेश्चन को कैसे देखते हैं, हम लोग रेशियो सॉल्यूशन से इस क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। चलिए तो देखिए एक बार ध्यान से देखिएगा, नहीं समझ में आएगा तो आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं, मैं दोबारा समझा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है, कोई इशू नहीं है, ठीक है। INCOME EXPENDITURE और SAVING, तो देखिए ना यहाँ EXPENDITURE जो है वो 80% है, EXPENDITURE कितना है 80%। कोई भी इशू होता है, कोई दिक्कत होता है, आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं। चलिए तो EXPENDITURE 80% है, SAVING कितना हो जाएगा 20% होगा। तो EXPENDITURE और SAVING का रेशियो कितना फोर इस टू वन का रेशियो है, बताइए तो चार रुपया EXPENDITURE है, एक रुपया SAVING है, तो हम लोग SAVING को सौ ले लेते हैं, तो EXPENDITURE भी चार सौ हो जाएगा। यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत नहीं। ये चार सौ और सौ हमने कैसे लिया, तो चार सौ और सौ हमने लिया एटी परसेंट और ट्वेंटी परसेंट से। एटी और ट्वेंटी का रेशियो कितना, फोर इस टू वन। तो हमने सिंपल कैलकुलेशन के लिए, सिंप्लिसिटी के लिए हमने इसको चार सौ मान लिया और कितना मान लिया, सौ मान लिया। एक बार मैं फिर से एक्सप्लेन कर देता हूँ अगर आपको समझ नहीं आया होगा तो। देखिए EXPENDITURE अस्सी था, EXPENDITURE कितना था, अस्सी था, और SAVING बीस था, तो अस्सी और बीस, चार और एक का रेशियो हो जाएगा, रेशियो कितना होगा, फोर इस टू वन। तो सिंपल कैलकुलेशन के लिए SAVING को सौ ले लिया तो EXPENDITURE चार सौ हो गया, तो इनकम कितना हो जाएगा, पाँच सौ। चार सौ रुपया खर्च कर रहे हैं, सौ रुपये बचा रहे हैं, तो इनकम कितना हो जाएगा, पाँच सौ। क्लियर है। अब EXPENDITURE बढ़ा कितना नहीं पता मैं, SAVING कितना डिक्रीज हुआ, दस परसेंट, तो दस परसेंट माइनस का दस, ये बढ़ा कितना, तो बोलेगा बारह परसेंट। बारह परसेंट बढ़ने के बाद कितना हो जाएगा, ये पहले टोटल वैल्यू निकालते हैं, ठीक है, तो बारह पाँच साठ बढ़ जाएगा, साठ बढ़ेगा तो कितना हो जाएगा, पाँच सौ साठ, और ये दस डिक्रीज हो जाएगा, तो ये वैल्यू माइनस का दस डिक्रीज हो जाएगा तो कितना हो जाएगा, नब्बे। पाँच सौ साठ माइनस नब्बे, तो साठ इधर चला गया, तीस इधर जाएगा, तो ये EXPENDITURE कितना हो जाएगा, चार सौ सत्तर। चार सौ सत्तर कितने का इंक्रीमेंट हो गया, तो सत्तर का, कितने पर, चार सौ पे। PERCENTAGE निकालने के लिए इंटू हंड्रेड परसेंट, तो सत्तर बटा चार कितना हो जाएगा, सेवनटीन पॉइंट फाइव परसेंट। क्लियर है, उम्मीद करते हैं समझ आ रहा होगा सबको। इसको ना हम लोग डायरेक्ट वैसे भी कर सकते हैं, यहाँ से कंप्यूटर जी इसको लेकर आइए। जो चेंज हो रहा है ना, सिर्फ चेंज पे ही हम लोग फोकस करते हैं, जो भी वैल्यू चेंज हो रही है सिर्फ हम लोग कहाँ फोकस करते हैं, चेंज पर फोकस करते हैं। तो देखिए चेंज हुआ कहाँ, तो यहाँ पे दस रुपया डिक्रीज हो गया, ये बारह पाँच साठ रुपया बढ़ गया, तो ये कितना बढ़ेगा, सत्तर बढ़ेगा, तभी तो सत्तर माइनस दस साठ हो जाएगा, तो सत्तर बढ़ेगा कितने पर, चार सौ पर। PERCENTAGE निकालने के लिए इंटू हंड्रेड परसेंट, तो ये वैल्यू कितना हो जाएगा, तो ये वैल्यू बोलिएगा आप लोग का सेवनटीन पॉइंट फाइव परसेंट। चलिए अब हम लोग इस क्वेश्चन में एलिगेशन लगाएंगे दोस्तों, क्या लगाएंगे, एलिगेशन लगाएंगे। और एलिगेशन लगाने से पहले मैं आप लोग को बताऊंगा कि एलिगेशन लगाना क्यों जरूरी है इस क्वेश्चन में, एलिगेशन लगाना क्यों जरूरी है, उसके बाद हम लोग एलिगेशन भी लगाएंगे। देखिए आप चाहे रेशियो से करें चाहे PERCENTAGE से करें, ये जो वैल्यू दिया हुआ ना बारह परसेंट, अगर ये बारह परसेंट नहीं देता, ये बारह परसेंट नहीं देता, सपोज कीजिए बारह दशमलव दो पाँच परसेंट देता, ये दस परसेंट ना दे के आपको मान लीजिए कुछ भी वैल्यू दे देता, मान लीजिए आपको दे देता twenty two point five percent, फिर काफी कॉम्प्लेक्स हो जाता। फिर आप चाहे रेशियो से करते तो, चाहे PERCENTAGE सॉल्यूशन से करते तो, ये क्वेश्चन आपका काफी कॉम्प्लेक्स हो जाता। तो एलिगेशन से क्या होगा, alligation is a technique which reduces our calculation. थोड़ा सा इंग्लिश से आप लोग समझ सकते हैं, एलिगेशन एक टेक्निक है जो हमारे कैलकुलेशन पार्ट को रिड्यूस करता है, कैलकुलेशन पार्ट को क्या करता है, रिड्यूस करता है। तो हम लोग पहले सीखेंगे एलिगेशन लगता कहाँ है। तो जहां भी ए का मिलन बी से होता है और सी का निर्माण होता है वहीं एलिगेशन लगता है। जैसे आपके बिना वो अधूरा और उनके बिना आप अधूरे और दोनों मिलके हो गए पूरे, तो वही लगेगा एलिगेशन। खर्च बचत के बिना अधूरा, बचत खर्च के बिना अधूरा, दोनों मिलके क्या बन जाएगा, इनकम बन जाएगा, पूरा हो जाएगा। तो यहाँ क्या लगेगा, एलिगेशन लगेगा। ठीक है, पिछले वाले में अभी तो अभी तो कोई किसी को दिक्कत नहीं होना चाहिए, मुझे नहीं लगता है।
चलिए, तो ये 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 चीज सबको समझ आ रहा होगा नहीं कि हम मेरे बिना वो अधूरे और हमारे बिना हम अधूरे, उनके बिना हम अधूरे, ये सबको समझ आ रहा होगा, पर ये नहीं समझ आता एलिगेशन कहाँ लगेगा। चलिए कोई बात नहीं, ये चीज समझने वाली भी बात है। चलिए, तो एक्स के पीछे नहीं भागे, जिंदगी में बहुत लोग हैं। तो यहाँ पे देखते हैं INCOME EXPENDITURE और SAVING। देखिए एलिगेशन लगाते कैसे हैं ये भी मैं फॉर्मेट बता देता हूँ। तो ए प्लस बी मिलके सी बनता है, तो ए को यहाँ रखते हैं, बी को यहाँ रखते हैं और मिडिल में किसको रखते हैं, सी को रखते हैं। और ये रेशियो आता है एक्स और वाई का। एक्स और वाई का किसका रेशियो आता है, ए और बी का जो रेशियो आता है वो कितना रेशियो आता है, एक्स और वाई का आता है। क्लियर है, यहाँ पे आप लोग समझ सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो एलिगेशन है ना, एलिगेशन पहले मैं लगाता हूँ, उसके बाद मैं बताऊंगा कि इसमें कैसे लगेगा। तो सबसे पहले मैं रेशियो निकालना सिखाता हूँ इसी क्वेश्चन के माध्यम के आधार से। तो हम लोग मानते हैं अभी हमने निकाला था आंसर कितना है, 17.5%। तो पहले EXPENDITURE को यहाँ हम लोग रखेंगे, फिर हम लोग SAVING को यहाँ, एलिगेशन इससे क्लियर हो जाएगा एलिगेशन कैसे लगता है। तो EXPENDITURE, ये SAVING डिक्रीज हो गया माइनस का 10% से, EXPENDITURE बढ़ा कितना 17.5% से, अभी आंसर देखिए हमने लिया, ठीक है। और इनकम कितने से, 12% से, तो इनकम यहाँ 12 लिख दिया और हम माइनस करेंगे तो रेशियो, तो 12 माइनस यहाँ कितना हो जाएगा 10, तो 12 माइनस 10 माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, 12 10 कितना हो जाएगा, तो यहाँ 22 हो जाएगा, ठीक। और ये माइनस कीजिएगा तो ये कितना हो जाएगा 17 5, तो ये कितना हो जाएगा 5.5 हो जाएगा क्या दोस्तों, 17 5 5.5 हो जाएगा। क्लियर है। चलिए तो यहाँ पे देखिए 11 से करेंगे 2 और 11 से करेंगे 0.5, तो रेशियो कितना गया फोर इस टू वन का रेशियो आया क्या, रेशियो कितना गया फोर इस टू वन। अब देखिए क्या यही रेशियो है, रेशियो निकालना हम सीखे तो EXPENDITURE हमारे पास कितना है तो 80% है, SAVING हमारे पास कितना है तो 20% है। क्या देखिए यही फोर इस टू वन का रेशियो आया है। क्लियर, कैसे लग रहा है एलिगेशन ये समझ रहे हैं। तो जब भी एलिगेशन का क्वेश्चन होगा हमको चार चीजों की रिक्वायरमेंट है। किन किन चीजों की रिक्वायरमेंट है, चार चीजों की रिक्वायरमेंट है, एक ए बी और सी और चौथा इनका रेशियो एक्स वाई का, ठीक है। चार में से तीन क्वेश्चन में गिवन होगा, चौथा हमें निकालना होगा, ठीक। चलिए तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम देखते हैं EXPENDITURE गिवन था तो नहीं गिवन था, तो क्वेश्चन मार्क। SAVING गिवन था, हाँ गिवन था, 10% ये गिवन था। ये इनकम कितना चेंज हुआ ये गिवन था, हाँ 12%। क्या इनका रेशियो गिवन था, हाँ तो रेशियो गिवन था, EXPENDITURE बोला है 80%, तो SAVING कितना हो जाएगा 20%, तो रेशियो इनका कितना गिवन है फोर इस टू वन। तो यही फॉर्मेट आपका बनेगा एलिगेशन का। क्वेश्चन पढ़ने के बाद आप लोग सीधा यही फॉर्मेट एलिगेशन का बना सकते हैं। क्लियर है, रेशियो फोर इस टू वन का हो जाएगा, EXPENDITURE नहीं पता, SAVING 10% और ये कितने से बढ़ेगा 12% से, यही आप फॉर्मेट बनाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए बहुत आसान है, बहुत आसान है, कुछ नहीं करना है। 12 और माइनस माइनस डिफरेंस लेना रहता है, तो 12 माइनस माइनस प्लस, तो 4 की वैल्यू कितनी हो जाएगी 22%, तो एक का वैल्यू कितना हो जाएगा 5.5%। कहीं कैलकुलेशन नहीं है। अब इधर वाला वैल्यू कम है तो इधर वाला ज्यादा होगा, एक साइड कम होता है तो एक साइड ज्यादा होता है, तो बीच वाली वैल्यू बीच में रहती है। तो ज्यादा होने के लिए जोड़ेंगे तो 12 में 5.5 जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा 17.5%। बहुत आसानी से हो गया।
देख रहे हैं, बहुत आसानी से हो गया, बिना किसी मेहनत के, बिना कुछ किए हो गया। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के लिए आप लोग ट्राई करेंगे और आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे इसका आंसर कितना हुआ, फिर हम लोग सॉल्व करेंगे मिलकर इस क्वेश्चन को। बनाइए सब लोग। अब देखिए ये क्वेश्चन सबसे फर्स्ट ऑफ ऑल ना PERCENTAGE से हम लोग देखते हैं तो PERCENTAGE से काफी देखिए कितना कॉम्प्लेक्स होगा। Income is equal to expenditure plus का SAVING। इनकम 100 लेते हैं तो EXPENDITURE 72 हो जाएगा और SAVING कितना 28। बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स हो गया दोस्तों, 72 का PERCENTAGE और 28 का PERCENTAGE निकालना बहुत प्रॉब्लम हो जाएगा। चलिए मंजिल मिलेगी सबको, परेशान नहीं होना है, ठीक है, परेशान नहीं होना है। देखिए लाइफ में लोग आते हैं जाते हैं चले जाते हैं, कोई उससे परेशान नहीं होना है। Income is equal to expenditure plus saving. तो इस क्वेश्चन को हम लोग रेशियो पे करते हैं। तो देखिए EXPENDITURE कितना है तो बोलिएगा 72%, तो SAVING कितना हो जाएगा 28%। 4 से कटेगा क्या, 4 से कट जाएगा तो SAVING 7 हो जाएगा, और 4 से कट जाएगा तो EXPENDITURE कितना हो जाएगा 18। कंप्यूटर जी थोड़ा सा इसको नीचे ही रखा जाए, ठीक है। तो 18 EXPENDITURE हो गया, SAVING हो गया 7, तो 18 प्लस 7 कितना हो गया इनकम 25। 18 प्लस 7 इनकम कितना हो गया 25, ठीक है। तो देखिए ना जीरो जीरो लगा देते हैं, क्या लगा देते हैं तो एक जीरो दो जीरो इधर लगा देते हैं, PERCENTAGE है दो जीरो इधर लगा देते हैं, दो जीरो इधर लगा देते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा। 700 होगा, 1800 होगा तो 2500 हो जाएगा। अब क्या करें, income is increase by 20%, income कितने से बढ़ा है 20% से, तो इसका 20%, तो 20% वन बाई फाइव पाँच सौ हो जाएगा क्या, बढ़ा कितने से 500 से। SAVING इंक्रीज बाई 15%, SAVING कितने से बढ़ा है 15% से, तो पंद्रह सात एक सौ पाँच। तो ये EXPENDITURE जो है, EXPENDITURE हमारा जो है वो कितने से बढ़ेगा, तो बोलेगा 395 से, तो 395 बढ़ा कितने पर, 1800 पर। PERCENTAGE निकालने के लिए इंटू कितना 100%, PERCENTAGE निकालने के लिए कितना इंटू 100%। कोई भी इशू होता है, कोई भी दिक्कत होता है तो आप लोग कमेंट करके मुझे बता सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, समझ रहे हैं दोस्तों। कमेंट करके आप लोग जरूर बता सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जो भी इशू आता है, जो प्रॉब्लम आता है आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं। चलिए तो ये यहाँ पे हम लोग देखते हैं, तो ये हमें काटना है, तो देखिए कटेगा नहीं, 5 3 8 8 9 17, ये हमारे पास कटेगा नहीं, कोई चांस नहीं है। तो हम लोग सबसे पहले क्या करते हैं ना, अप्रॉक्स वैल्यू लेना है, तो 395 और कितना 18, तो 2 टाइम्स 36, और ये कितना बचा 35 बचा। अब देखिए 2 टाइम्स, चल अगर ये 35 की जगह 36 होता, 396, तो ये 2 टाइम्स 22 हो जाता, तो मतलब 22 से थोड़ा सा कम होगा, 22 से थोड़ा सा कम ऑप्शन देखिए, तो ऑप्शन कौन सा है सी, 21.9%।
यहाँ से क्लिक कर सकते हैं, कोई भी एक अंक दो अंक डेसिमल लगाने की क्या जरूरत है, कोई इशू नहीं है, समझ रहे हैं। चलिए उम्मीद करते हैं समझ आ गया होगा आप लोग को ये क्वेश्चन। मिटा दें। अब एलिगेशन लगाते हैं इस क्वेश्चन में, जैसे कि हमने लगाया था, कहीं कोई कैलकुलेशन नहीं होगा, थोड़ा भी कैलकुलेशन नहीं बढ़ेगा हमारा। एलिगेशन लगाते हैं इस क्वेश्चन में हम लोग। चलिए दोस्तों, तो यहाँ पे हमारे पास EXPENDITURE, फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे हम लोग लेते हैं EXPENDITURE, नहीं पता है, यहाँ पे हम लोग लेते हैं SAVING. SAVING कितने से बढ़ा है, पंद्रह परसेंट से। इनकम कितने से बढ़ा है, बीस परसेंट से। रेशियो देखिए, तो यहाँ पे लिख दीजिए EXPENDITURE और यहाँ SAVING, तो बहत्तर परसेंट है और ये कितना है, अट्ठाईस परसेंट है, तो रेशियो कितना, अठारह और सात, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए कितना हो जाएगा, ये हमें EXPENDITURE निकालना है, तो बीस माइनस पंद्रह, बीस माइनस पंद्रह कितना हो जाएगा, अब इधर वाला कम है तो इधर वाला वैल्यू ज़्यादा होगा, तो ठीक है, तो पाँच परसेंट, अठारह का वैल्यू कितना, पाँच परसेंट, तो सात का वैल्यू कितना हो जाएगा, पैंतीस बटा अठारह। इसको अप्रोक्सीमेटली हम लोग कितना लिख सकते हैं, दो परसेंट लिख सकते हैं क्या, दो परसेंट, छत्तीस बटा अठारह दो, तो दो इसमें जोड़ेंगे तो बीस में दो जोड़ेंगे तो अप्रोक्स कितना हो जाएगा, बाईस परसेंट। बाईस परसेंट क्या होगा अप्रोक्स। अब बाईस अप्रोक्स देखिए ऑप्शन हमने तो नहीं बनाया, ठीक। अब यहाँ पे देखिए ना, अगर ऑप्शन ऐसा भी रहता, सपोज कीजिए यहाँ पे ऑप्शन एक रहता और ऑप्शन बाईस पॉइंट वन परसेंट फॉर एग्जाम्पल ये रहता, तो हमें क्या देखना था ना, दो से कम होगा दोस्तों, दो से ज्यादा नहीं होगा, तो बाईस से कम होगा, बाईस से ज्यादा नहीं होगा। तो यहाँ से काफी आसानी से हम लोग चीजों को समझ सकते हैं। चलिए उम्मीद करते हैं ये क्वेश्चन आपको समझ आ रहा होगा। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।